Hello friends, welcome to my channel Maverick Guru. दोस्तों, West Bengal की seat matrix आ चुकी है। West Bengal में कितनी सीटें round 2 की काउंसलिंग के लिए हैं और साथ ही साथ mopup Counseling की भी सीटें आई हुई हैं। तो अच्छी खासी सीटें आपके round 2 के लिए हैं, उसके बाद mopup Counseling भी उसके लिए भी है। पहले राउंड का कट ऑफ तो आपका बहुत ज़्यादा हाई चला गया, लेकिन seat matrix से ये लग रहा है कि आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा ड्रॉप हो सकता है। ये कितना ड्रॉप होगा ये चलिए हम आगे बात करेंगे seat matrix के साथ साथ कि कौन से कॉलेजेस में कैसे क्या हो सकता है, कितना ड्रॉप हो सकता है, क्योंकि कट ऑफ जहाँ तक मुझे लगता है कि अभी भी ड्रॉप होगा round 2 में, उसके बाद भी सीटें वैकेंट होगी mopup Counseling की जब ऐड होगी सीटें उसके बाद भी। तो क्या हो सकता है, चलिए बात।
जहाँ तक बात करें seat matrix की, तो हर कॉलेज में हर कैटेगरी की सीटें वैकेंट है, जिसमें जनरल की काफ़ी सीटें हैं। तो चाहे फिर बांकुरा का कॉलेज हो, इसके अलावा Bardhaman medical college Calcutta, national medical college Kolkata, Kolkata के लगभग सभी कॉलेज, इवन एमसी कोलकाता में भी जनरल की 9 सीट्स वैकेंट, जो कि टॉप मेडिकल कॉलेज है आपके West Bengal का। इसी तरह से एमसी कोलकाता में एससी की 6 सीटें वैकेंट हैं। मीन्स कहने का ये है दोस्तों कि हर कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए जो कट ऑफ है वो अभी भी बहुत सारा ड्रॉप होगा। जहाँ तक नील रतन सिरकर मेडिकल कॉलेज है, जो कि अच्छा कॉलेज है, इसमें भी जनरल की 7 सीट्स वैकेंट है। नॉर्थ बंगाल मेडिकल कॉलेज दार्जिलिंग का जो कॉलेज है, इसमें भी जनरल की अच्छी खासी सीटें हैं। मीन्स हर कैटेगरी की सीटें आपको हर कॉलेज में मिल जाएंगी। कोलकाता के कॉलेजेस में भी सीटें अच्छी खासी वैकेंट है, चाहे I M P G R Kolkata हो, इसमें 7 सीट्स वैकेंट है जनरल की। मिदनापुर मेडिकल कॉलेज है, इसमें भी 6 सीट जनरल की। इसी तरह से लगभग सभी कॉलेजेस में, चाहे वो पुराना कॉलेज हो या नया कॉलेज हो या ESIC institute हो, ESIC ZOKA में भी अच्छी खासी सीटें वैकेंट हैं। और मिदनापुर और पुरुलिया में भी अच्छी खासी सीटें वैकेंट हैं। चाहे रायगंज मेडिकल कॉलेज हो, रायगंज में भी अच्छी खासी सीटें वैकेंट हैं। कहने का मतलब ये है दोस्तों कि हर कॉलेज में सीटें आपको वैकेंट मिलेंगी। और जहाँ तक कट ऑफ की बात है, round 2 के बाद जो आपका कट ऑफ ड्रॉप हो सकता है वो लगभग 10 से 15 मार्क्स का डिफरेंस आ सकता है जनरल कैटेगरी के लिए। इसी तरह से ओबीसी, ओबीसी बी कैटेगरी में भी 10 से 15 मार्क्स का डिफरेंस आ सकता है या उससे भी कम जाते हैं, मॉपअप तक और भी कम जा सकता है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर 580 गया है कट ऑफ अराउंड, तो वो 565, 570 के करीब रह सकता है या उससे भी थोड़ा कम जा सकता है मॉपअप तक। तो अगर आपके इतने मार्क्स हैं तो आपकी उम्मीदें रहेंगी। और सी एस टी का कट ऑफ तो और भी नीचे जाएगा, काफ़ी नीचे जाएगा, क्योंकि रैंक का गैप बहुत ज़्यादा होता है और सीटें बहुत खाली है। तो उम्मीद है कि आप लोग को सीटें इसमें बहुत ही आसानी से मिल जाएंगी और कट ऑफ तो काफ़ी।